Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV. TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe.
Canadian medical association ने मुल्क के हेल्थ केयर सिस्टम को बीमार करार दे दिया। सीएमए की जानिब से कहा गया है कि पीपीई की कमी और फिजिशियन की थकावट की वजह से ये निज़ाम टूट फूट का शिकार है। कनाडा में कोरोना केसेस की तादाद अस्सी हज़ार से तजावुज़ कर गई। मुल्क भर में कोरोना वायरस के बायस हलाक होने वाले अफराद की तादाद छः हज़ार तीस तक जा पहुँची है। क्यूबेक हुकूमत की शहरियों को घर के बाहर जमा होने की इजाज़त, तीन घरों के दस अफराद एक जगह जमा हो सकते हैं। एडमिंटन के एक शख्स पर सात साल बच्ची को छुरी के वार से कत्ल करने पर सेकंड डिग्री कत्ल का इल्ज़ाम आयद किया गया है। कनाडा में पुलिस का 2200 घरों का दौरा, ये जानने की कोशिश की गई कि सेल्फ आइसोलेशन पर कितना अमल हो रहा है। ट्रंप ने मिशिगन और नेवाडा सूबे की फंडिंग रोकने की धमकी दी। इनका कहना है कि मेल में बैलेट दरख्वास्त भेजना बहुत ख़तरनाक चीज़ है। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद इक्यावन लाख सात हज़ार हो चुकी है, जबकि इससे हलाकतें तीन लाख तीस हज़ार दो सौ नब्बे हो गईं। समंदरी तूफ़ान अम्फान ने भारत और बांग्लादेश में तबाही मचा दी। तूफ़ान से हलाक अफराद की तादाद बीस हो गई है। हेडलाइंस आपने जानी, अब खबरें तफसील के साथ।
Canadian वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो की जानिब से कहा गया है कि वफाकी हुकूमत टेस्टिंग और कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग की सलाहियतें बढ़ाने के लिए सूबों और खित्तों की मदद के लिए तैयार है। ये दो अहम शोबे कनाडा में कोरोना वायरस से निपटने में अहम किरदार अदा कर सकते हैं।
The federal government has stepped up uh, in its uh, offer to provinces uh, to support them in massively uh, scaling up testing capacity and, uh, and uh, contact tracing capacity.
Canadian वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो की जानिब से ऐलान किया गया कि वफाकी हुकूमत इदारों को फंड्स देगी ताकि इंडिजिनस कम्यूनिटीज़ को खिदमात फराहम की जाएँ जिनके पास जमा पूंजी नहीं होती। उनका कहना था कि इस रकम से कमज़ोर सीनियर्स और नौजवानों की मदद की जाएगी।
We announced $15 million back in March to support Indigenous organizations that deliver services to these populations as part of the Indigenous Community Support Fund we had set up to help prevent and mitigate the impact of this virus.
Trudeau का कहना था कि हुकूमत एयरलाइंस के इस मसले को भी हल करेगी, जिसमें एयरलाइंस की जानिब से कोरोना वायरस के सबब फ्लाइट्स कैंसिल होने के नतीजे में मुसाफिरों को रिफंड के बजाय ट्रेवल वाउचर्स की पेशकश की जा रही है।
I think Canadians both uh, want to make sure they're not out of pocket, but they also uh, want to know that we do have uh, a future for our airline industry in Canada. It's an important, uh, uh, an important uh, thing for Canadians to continue to have, uh, have airlines in this country. We need to make sure we're getting that balance right and we're making it through this in the right way.
Trudeau ने मजीद कहा कि चाइना नहीं जान सका है कि कनाडा का अपना आज़ाद अदालती निज़ाम है। उन्होंने याद दहानी कराई कि चीन ने दो कैनेडियंस को हुआवे की टॉप एग्जीक्यूटिव की गिरफ्तारी का बदला लेने के लिए गिरफ्तार किया है।
China doesn't work quite the same way and don't uh, seem to understand that we do have an independent judiciary from political uh, intervention. We will continue to follow and uphold the independence of our judicial system uh, while we advocate for the release of uh, the two Michaels who have been uh, arbitrarily detained by China uh, in retaliation for uh, a judicial system that is independent uh, in, in the way it functions.
Canadian medical association के सदर का कहना है कि मुल्क कोविड 19 के मुमकिन दूसरी लहर के लिए तैयार नहीं है। इस हवाले से मजीद जानते हैं।
Canadian मेडिकल एसोसिएशन के सदर का कहना है कि मुल्क कोविड 19 की मुमकिन दूसरी लहर के लिए तैयार नहीं है और ज़ाती हिफाजती साजो सामान की कमी और टेस्टिंग की कम तादाद कनाडा के शहरियों को कमज़ोर बना रही है। डॉक्टर सैंडी ने सेनेटर्स को बताया कि मुल्क को दोबारा खोलना एक तरीके से जुआ होगा। हमें कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग और सेरोलॉजिकल टेस्टिंग की ज़रूरत है ताकि इस बारे में फैसले कर सकें कि आइंदा क्या किया जाए। हम खौफ और हिरास का शिकार हैं। मेरी राय में हम दूसरी लहर के लिए पूरी तरह तैयार नहीं हैं। उन्होंने सेनेटर्स को एक सख्त इंतबाह जारी करते हुए कहा कि वबाई मर्ज से पहले ही मुल्क का सेहत की देखभाल का निज़ाम बीमार था और वायरस ने चीज़ों को और ज़्यादा ख़राब कर दिया था। उन्होंने कहा कि ज़ाती हिफाजती साजो सामान पी पी ई की कमी और फिजिशियंस की थकावट की वजह से ये निज़ाम टूट फूट का शिकार है और अगर कोविड नाइन्टीन के मौसम ख़िज़ां में केसेस का बोझ बढ़ जाता है तो इसके नताइज तबाहकुन हो सकते हैं।
कनाडा के chief public health officer doctor Theresa Tam का कहना है कि शहरियों को कोरोना मास्क लाजमी इस्तेमाल करने चाहिए ताकि वो कोरोना वायरस से महफूज रह सके। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा में कोरोना केसेस की तादाद अस्सी हज़ार से तजावुज़ कर गई। मुल्क भर में कोरोना वायरस के बायस हलाक होने वाले अफराद की तादाद छः हज़ार तीस तक जा पहुँची है, जबकि मुतासरीन की तादाद अस्सी हज़ार एक सौ दो हो गई। कनाडा के chief public health officer doctor Theresa Tam का कहना है कि शहरियों को कोरोना मास्क लाजमी इस्तेमाल करने चाहिए ताकि वो कोरोना वायरस से महफूज रह सकें। उन्होंने कहा कि ऐसे शहरी जिन्हें समाजी फासले को बरकरार रखने में मुश्किल हो, उन्हें बिलखसूस इजाफी हिफाजती इकदाम के पेश नज़र मास्क पहनने चाहिए। क्यूबिक में कोरोना के सबसे ज़्यादा केसेस सामने आए हैं, जहां चवालीस हज़ार सात सौ पचहत्तर कोरोना केसेस की तस्दीक हो चुकी है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बायस होने वाली हलाकतों की तादाद तीन हज़ार सात सौ अट्ठारह तक पहुँच चुकी है। क्यूबिक का शहर मॉन्ट्रियल कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा मुतासर है ऑन्टेरियो में कोरोना वायरस से तेईस हज़ार सात सौ चौहत्तर अफराद मुतासिर हुए हैं, जबकि हलाक होने वाले अफराद की तादाद एक हज़ार नौ सौ बासठ है। अल्बर्टा में छः हज़ार सात सौ सोलह अफराद कोरोना वायरस से मुतासिर हुए हैं, जबकि एक सौ अट्ठाईस अफराद कोरोना वायरस के बाइस हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया, जहां अब तक दो हज़ार चार सौ सड़सठ अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद एक सौ उनचास है।
क्यूबेक हुकूमत ने घरों से बाहर दस अफराद को इकट्ठे होने की इजाज़त दे दी, ताहम तमाम अफराद को समाजी फासला यकीनी बनाना होगा, जिस पर अमल दरामद जुम्मे के रोज़ से होगा। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
क्यूबेक हुकूमत ने घरों से बाहर दस अफराद को इकट्ठे होने की इजाज़त दे दी, ताहम तमाम अफराद को समाजी फासला यकीनी बनाना होगा, जिस पर अमल दरामद जुम्मे के रोज़ से होगा। प्रीमियर का कहना था कि महकमा सेहत ने हमें आउटडोर इज्तिमाआत की इजाज़त दे दी है, ताहम इसके लिए कुछ शराइत भी आयद की गई हैं। क्यूबेक के प्रीमियर का कहना था कि हर ग्रुप में सिर्फ तीन घरों के अफराद इकट्ठे हो सकते हैं। उनका कहना था कि मैं जानता हूँ कि दो माह की सख्त पाबंदियों के बाद नए उसूलों की पाबंदी करना मुश्किल है, बिलखुसूस गर्मियों के महीने में तो मुश्किल है। हम अपने दोस्तों और ख़ानदान के अफराद को याद करते हैं, इसलिए मैं ये कहते हुए बहुत खुशी महसूस कर रहा हूँ। उन्होंने खबरदार किया कि अफराद सिर्फ घरों से बाहर इकट्ठे हो सकते हैं और बाहमी फासले को भी यकीनी बनाना होगा ताकि कोरोना वायरस के फैलाव से बचा जा सके। हुकूमत की जानिब से ये फैसला रोज़ाना की बुनियादों पर कोरोना केसेस और अमवात में कमी आने के बाद किया गया है।
चौंतीस साल डेविड माइकल मॉस की सूबाई अदालत में पहली पेशी होने वाली थी, लेकिन अदालती दस्तावेज के मुताबिक वो पेश नहीं हुए। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
एडमोंटन के एक शख्स पर सात साल बच्ची को छुरी के वार से कत्ल करने पर सेकंड डिग्री कत्ल का इल्ज़ाम आयद किया गया है। चौंतीस साल डेविड माइकल मॉस की बुध की सुबह एडमोंटन में सूबाई अदालत के जज एलिजाबेथ जॉनसन के सामने पहली पेशी होने वाली थी, लेकिन अदालती दस्तावेजात के मुताबिक वो पेश नहीं हुए। मकतूला की वालदा ने मॉस को दोस्त करार देते हुए कहा है कि वो पीर को ज़ाती परेशानी का शिकार था और वो उसकी मदद की गर्ज से उसे अपने घर लेकर आई थी और उसे अस्पताल ले जाना चाहती थी। उन्होंने बताया कि उन्होंने अपनी बेटी को बिस्तर पर लिटाया ही था कि मूस कैंचियां हाथों में लिए उनके बेडरूम में दाखिल हुआ और बच्ची पर हमला कर दिया था।
कनाडा में पुलिस की जानिब से 2200 के करीब घरों का दौरा किया गया ताकि इस बात को यकीनी बनाया जा सके कि जो लोग कनाडा वापस आ रहे हैं क्या वो सेल्फ आइसोलेशन पर अमल कर रहे हैं। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा में पुलिस की जानिब से बाईस सौ घरों का दौरा किया गया ताकि इस बात को यकीनी बनाया जा सके कि जो लोग कनाडा वापस आ रहे हैं क्या वो सेल्फ आइसोलेशन पर अमल कर रहे हैं। वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने भी इशारा दिया है कि सरहदों को गैर ज़रूरी सफ़र पर दोबारा खोलने से पहले कनाडा वायरस के फैलाव को कम करने के लिए सख्त इकदाम उठा सकता है। Canadian जो अब मुल्क वापस आ रहे हैं उन्हें कानून के जरिए चौदह दिन के लिए अलग थलग रहना पड़ता है। कनाडा वापस आने वाले किसी भी शख्स को कागजी सूरत में ऑनलाइन या फिर मोबाइल ऐप के जरिए कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग फॉर्म को पुर करना होगा ताकि पब्लिक हेल्थ एजेंसी के करंटीना के तकाज़ों को पूरा किया जा सके। पी एच ए सी का कहना है कि वबाई बीमारियों से मुतालिक पाबंदियाँ शुरू होने के बाद से ही क्वारंटाइन एक्ट के तहत कोई गिरफ्तारी अमल में नहीं आई। ताहम ब्रिटिश कोलंबिया में एक शख्स पर एक हज़ार डॉलर जुर्माना किया गया था। करंटीना एक्ट की खिलाफ वर्जी करने वाले पर साढ़े सात लाख डॉलर जुर्माना और छः माह कैद हो सकती है।
अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इंतखाबात में ईमेल के ज़रिए वोटिंग की मनसूबाबंदी के मामले पर मिशिगन और नवाडा सूबे के फंडिंग रोकने की धमकी दे दी। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने आलमी इदारा सेहत के बाद अब मिशिगन और न्यूवाडा सूबों की फंडिंग रोकने की धमकी दे दी है। उनका कहना है कि मेल में बैलेट दरख्वास्त भेजना बहुत खतरनाक चीज़ है। तफसीलात के मुताबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इंतखाबात में ईमेल के जरिए वोटिंग की मनसूबाबंदी के मामले पर मिशिगन और न्यूवाडा सूबों की फंडिंग रोकने की धमकी दी है। गैर मुल्की खबरसां इदारे के मुताबिक ट्रंप ने इस सिलसिले में समाजी राब्ते की वेबसाइट Twitter पर अपने पैगाम में कहा कि मिशिगन लाखों लोगों के लिए गैर कानूनी तरीके से खाली बैलेट एप्लीकेशन भेज रहा है और न्यूवाडा मेल बैलेट दरख्वास्तों के जरिए गैर कानूनी वोट भेजकर बड़े पैमाने पर वोटिंग की धोखाधड़ी की तैयारी कर रहा है। उन्होंने बुध को व्हाइट हाउस में सहाफ़ियों से खिताब करते हुए कहा कि मेल में बैलेट दरख्वास्त भेजना बहुत खतरनाक चीज़ है, ये बड़े पैमाने पर धोखाधड़ी का मामला है। दूसरी जानिब मिशिगन की वजीर खारजा ने ट्रंप के इल्ज़ामात को गलत करार दिया और ट्वीट करके कहा कि मिशिगन के हर शहरी ने मेल के जरिए अपने वोट का हक इस्तेमाल किया है। इससे पहले भी उन्होंने मंगल को कहा था कि आलमी वबा कोविड नाइन्टीन से बचाव को जहन में रखते हुए लोगों को वोटिंग के लिए मेल दरख्वास्तें भेजी जा रही हैं।
दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद इक्यावन लाख सात हज़ार हो चुकी है, जबकि इससे हलाकतें तीन लाख तीस हज़ार दो सौ नब्बे हो गई। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद इक्यावन लाख छः हज़ार नौ सौ पैंतीस हो चुकी है, जबकि इससे हलाकतें तीन लाख तीस हज़ार दो सौ नब्बे हो गई। अमरीका ताहाल कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा मुतासरा मुल्क है, जहां न सिर्फ कोरोना मरीज बल्कि उससे हलाकतें भी अब तक दुनिया के तमाम ममालिक में सबसे ज़्यादा है। आखिरी इत्तलात के मुताबिक अमरीका में कोरोना वायरस से अब तक चौरानवे हज़ार नौ सौ अड़तालीस अफराद मौत के मुँह में पहुँच चुके हैं, जबकि इससे बीमार होने वालों की मजमूई तादाद पंद्रह लाख तिरानवे हज़ार तीन सौ चौवन हो चुकी है। कोरोना वायरस से रूस में कुल अमवात तीन हज़ार दो सौ हो गई, जबकि इसके मरीजों की तादाद तीन लाख सत्रह हज़ार पाँच सौ चौवन हो चुकी है। तुर्की में कोरोना वायरस से जाँ बहक होने वालों की तादाद चार हज़ार दो सौ बाईस हो गई, जबकि कोरोना के कुल केसेस एक लाख बावन हज़ार पाँच सौ सतासी हो गए। ईरान में कोरोना वायरस से मरने वालों की कुल तादाद सात हज़ार एक सौ तिरासी हो गई, जबकि कोरोना के कुल केसेस एक लाख छब्बीस हज़ार नौ सौ उनचास हो गए। भारत में कोरोना वायरस से तीन हज़ार चार सौ पैंतीस हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि इससे मुतासरा मरीजों की तादाद एक लाख बारह हज़ार तीन सौ उनसठ हो गई। चीन, जहां दुनिया में कोरोना का पहला केस सामने आया था, वहां कोरोना के मरीजों की तादाद बयासी हज़ार नौ सौ सड़सठ और इससे अमवात चार हज़ार छह सौ चौंतीस हो गई हैं। सऊदी अरब में कोरोना वायरस से अब तक कुल अमवात तीन सौ उनतालीस रिपोर्ट हुई हैं, जबकि उसके मरीजों की तादाद बासठ हज़ार पाँच सौ पैंतालीस तक जा पहुंची है।
समंदरी तूफान अम्फान को बंगाल में कई दहाइयों का ताकतवर तूफान करार दिया जा रहा है। रियासती वजीर आला का कहना है कि तूफान कोरोना से बड़ी आफत है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
समंदरी तूफान अम्फान ने भारत और बांग्लादेश में तबाही मचा दी। तूफान से हलाक अफराद की तादाद बीस हो गई। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इंतहाई ताकतवर समंदरी तूफान अम्फान गुज़िश्ता रोज़ भारतीय साहिल से टकराया था। भारतीय रियासत मगरबी बंगाल की वजीर आलम ममता बनर्जी का कहना है कि तूफान से हलाक होने वाले अफराद की तादाद बीस हो गई, जबकि हलाकतों में इजाफे का खदशा जाहिर किया जा रहा है। मगरबी बंगाल के बाद दीगर अजला में भी तबाही हुई है। शदीद बारिशों के बाद ज़्यादा मुतासरा इलाकों में अब तक इमदादी कार्रवाइयाँ शुरू नहीं की जा सकी। समंदरी तूफान अम्फान को बंगाल में कई दहाइयों का ताकतवर तूफान करार दिया जा रहा है। रियासती वजीर आला ममता बनर्जी का कहना है कि तूफान कोरोना से बड़ी आफत है। दूसरी जानिब समंदरी तूफान अम्फान से बांग्लादेश के तीन साहिली अजला में चार अफराद हलाक हुए हैं। बांग्लादेश के मुतासर होने वाले साहिली अजला में सतखेरा, सुंदरबन, कोरग्राम और जमालपुर शामिल हैं। तूफान के बायस बांग्लादेश की साहिली इलाकों में तेज़ हवाओं के साथ शदीद बारिश भी हो रही है।
अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.
YouTube पर TAG TV का चैनल Subscribe कीजिए और नोटिफिकेशन का बटन भी दबाइए। किसी किस्म का चैलेंजिंग ज़माना हो, TAG TV अपने व्यूज़ और न्यूज़ लाने में देर नहीं करता। आपका तआवुन भी हमें चाहिए। TAG TV को अगर आप स्पॉन्सर्स कर सकें, आप इश्तहार दे सकें, तब भी हम आपके बहुत शुक्रगुजार होंगे।